जय हिंद दोस्तों, देश के सेना के जवानों की तरफ से एक और दुखद खबर सामने बिहार के सिवान से निकल कर आ रहे हैं। बता दें कि बिहार के सिवान जिले का लाल अतुल राजभर 22 वर्षीय हमारे देश के लिए वीर बलिदान हो गए। अतुल राजभर का बहन की 12 मई को शादी होने वाली थी और शादी से महज पाँच छः दिन पहले ही उन्होंने हमारे देश के लिए वीर बलिदान हो गए। बता दें कि छुट्टी लेकर यह जवान ने अपने घर पर आए हुए थे राजनगर और इन्होंने सड़क हादसे में हमारे देश के लिए वीर गति को प्राप्त कर लिए। देख सकते हैं अंतिम यात्रा में हजारों लोग उमड़े हैं और सभी नम आंखों से आकर भावपूर्ण श्रद्धांजलि दिए। पूरे राजकीय सैन्य सम्मान के साथ अंतिम विदाई दी गई। 22 वर्षीय जवान का सपना अटूट ही रह गया। इनको कुछ आगे बढ़ना था, लेकिन कम उम्र में, छोटी सी उम्र में एक सड़क हादसे के चपेट में इस जवान ने वीर गति को प्राप्त कर लिए। बहन का शादी महज 12 मई के थी और पाँच छः दिन पहले हमारे देश के लिए वीर बलिदान हो गए। दो वर्ष से लगातार हमारे देश के लिए सेवा दे रहे थे सेना में शामिल होकर। अगर आप भी इस जवान के लिए ज़रा सा रिस्पेक्ट करते होंगे तो कमेंट में जय हिंद जरूर लिखना। बता दें कि इस जवान की पांच बहन है और तीन भाई था। भाई में सबसे छोटा अतुल राजभर था जो 22 वर्षीय थे और हमारे देश के लिए सड़क हादसे में वीर गति को प्राप्त हो गए। इन्होंने छोटा से ही फौज में जाना सोच लिए थे और हालांकि इन्होंने महज 20 वर्ष की उम्र में भारतीय सेना में शामिल होकर देश के सेवा दे रहे थे और 22 वर्ष की उम्र में, एक छोटी सी उम्र में, खेलने कूदने की उम्र में हमारे देश के लिए वीर बलिदान हो गए। अगर आप भी इस जवान के लिए ज़रा सा रिस्पेक्ट करते होंगे तो कमेंट में जय हिंद जरूर लिखना। बता दें कि इस जवान की जैसे ही शहादत की सूचना घर पर मिली तो पूरे घर पर मातम छा गया था और पूरे परिवार वालों को रो रो कर बुरा हाल। बता दें कि शादी का माहौल घर पर चल रहा था और इतने तेज़ी से दुख में बदल गया। इस जवान देश के लिए बलिदान हो गए। जय हिंद, वंदे।